Hello friends, welcome to our channel learn stock charts to earn. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको एक शॉर्ट टर्म के ट्रेड के बारे में डिस्कस करूंगा, जहां पे जो सपोर्ट ट्रेडिंग strategy रहती है उसके ज़रिए stock का सिलेक्शन किस तरह से किया जा सकता है, उसमें स्टॉप लॉस किस तरह से लगाना चाहिए, टारगेट किस तरह से आइडेंटिफाई करना चाहिए और उसमें किस तरह से ट्रेड करना चाहिए, ये हम क्विकली देखने की कोशिश करेंगे। दोस्तों यहाँ पे हम price action देखने की कोशिश करेंगे, मोमेंटम देखने की कोशिश करेंगे, उसी के साथ अदर जो सिनेरियोज रहते हैं, यानी कि मान लीजिए अभी तो हम सपोर्ट पे उसमें एंट्री करने का सोच रहे हैं, लेकिन आगे जाकर उसमें price action आती है, कोई स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस को अगर ये stock ब्रेकआउट देता है तो डेफिनेटली फर्दर इसको हम हायर टारगेट के लिए भी होल्ड कर सकते हैं और डार्वस बॉक्स के हिसाब से भी और उसी के साथ स्विंग के हिसाब से भी हम देखने की कोशिश करेंगे। दोस्तों वीडियो कंटिन्यू करने से पहले कहना चाहूँगा कि अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी तरह के वीडियोस टाइमली बेसिस पे मिलने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए। दोस्तों अगर आपको पोजिशनल ट्रेडिंग में इंटरेस्ट है तो आप हमारे चैनल की मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्राइब बटन के बाजू में ज्वाइन बटन है, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको फर्दर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो यहाँ पे आज के दिन के लिए हमने जो भी stock का सिलेक्शन किया है उसका नाम है राणे होल्डिंग। तो राणे होल्डिंग का हमने डेली कैंडलस्टिक chart यहाँ पे ओपन किया है। अभी जैसे कि मैंने कहा कि सपोर्ट ट्रेडिंग strategy के हिसाब से हमें इसमें ट्रेड करना है और इसमें शॉर्ट टर्म का ट्रेड होने वाला है, तो इस तरह का इतना ही सिनेरियो हम देख लेते हैं और देखते हैं कि stock किस तरह से सपोर्ट पे ट्रेड कर रहा है, किस तरह से रिवर्सल दिखा रहा है। तो एक करंट जो भी जिस तरह से सिनेरियो बन रहा है, यहाँ पे मैं अगर हॉरिजॉन्टल लाइन मार्कआउट करूंगा और हिस्टोरिकल chart देखने की कोशिश करूंगा तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन पे स्विंग किस तरह से बन रहे हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं swing high swing low trend line पे बन गया, यहाँ पे मल्टीपल टाइम्स बना था, राइट। फिर यहाँ पे स्विंग हाई, फिर स्विंग लो, फिर स्विंग हाई, स्विंग लो, फिर यहाँ पे स्विंग हाई और ये हमारे ट्रेंड लाइन पे स्विंग लो बनाने के बाद उसमें अभी अपर साइड में मूवमेंट आती हुई हमें दिख रही है। तो इस तरह से ये सपोर्ट पे रिवर्सल दिखा रहा है, स्विंग के हिसाब से भी मैंने आपको बता दिया। और अगर ब्रेकआउट के हिसाब से हमें इसको देखना है तो मान लीजिए वाकई में इसमें price action आती है और ये इसका रिसेंट रेजिस्टेंस है, इसको अगर ये ब्रेकआउट देता है तो डेफिनेटली ये stock को हम फिर हायर टारगेट के लिए by using trailing stop loss hold कर सकते हैं। अभी डार्वस बॉक्स अगर मैं यहाँ पे इंसर्ट करूंगा तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे ये रिसेंट डार्वस बॉक्स इस तरह से हमें दिख रहा है। अभी यहाँ पे ये लेवल पे ये stock ट्रेड कर रहा है या डार्वस बॉक्स ने ये पर्टिकुलर सपोर्ट पे ही इसका लोअर रीजन बन गया है। अभी हम देख लेते हैं अगर ये छोटा सा डार्वस बॉक्स भी आगे जाकर ब्रेकआउट होता है तो इसमें फर्दर अपर साइड में मूवमेंट आ सकती है। तो इस तरह से डार्वस बॉक्स के हिसाब से हमें price action दिख रही है। अभी यहाँ पे एंट्री एग्जिट करने के लिए दोस्तों अभी जैसे कि मैंने कहा कि ये सपोर्ट ट्रेडिंग strategy है, यहाँ पे सपोर्ट पे अगर हमें रिवर्सल का इंडिकेशन मिलता है तो जनरली हम यहाँ पे ट्रेड करते रहते हैं। अभी यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ऑलरेडी हमें रिवर्सल का इंडिकेशन मिला है, जैसे कि सपोर्ट लाइन हमने मार्कआउट की तो ये कैंडल का लो, ये कैंडल का लो आप देख सकते हो। और आज के दिन में जिस तरह से price action बन रही है उसके हिसाब से अगर हम देखेंगे तो हमें ऑलरेडी कंफर्मेशन मिला है। इसकी जो भी करंट मार्केट प्राइस चल रही है अभी देख, देखेंगे तो ये वीडियो मैं जब भी बना रहा हूँ, अभी हम ये लाइव मार्केट में बना रहे हैं और इसकी शुरुआत करने के बाद वीडियो की जैसे ही हमने शुरुआत की तो इसकी 570 के आसपास से रेंज चल रही थी। इसकी प्राइस रेंज अभी ये 573 के आसपास ट्रेड कर रहा है। मे बी जब तक आपको ये वीडियो आपके सामने आएगा इसकी प्राइस रेंज अलग रहेगी, लेकिन अभी जो भी करंट मार्केट प्राइस चल रही है उसके हिसाब से मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। तो 573 के आसपास ये ट्रेड कर रहा है, तो इसके आसपास हम इसमें पोजीशन बना सकते हैं। जो भी हमने सपोर्ट लाइन मार्कआउट की है इसका दायरा हम थोड़ा नीचे शिफ्ट कर लेते हैं, तो ये दायरा हमने थोड़ा नीचे शिफ्ट कर लिया। अभी ये देखेंगे तो 550 के आसपास इसकी लोअर रीजन हमें दिख रही है। इसके नीचे अगर क्लोज आउट देगा तो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। शॉर्ट टर्म का टारगेट हमारा 645 के आसपास रहेगा। अगर इसको ये ब्रेकआउट देता है तो डेफिनेटली इसको हम हायर टारगेट के लिए होल्ड कर सकते हैं। तो इस तरह से ये स्टॉक में मुझे price action नजर आ रही है। अभी मेरी जो भी स्टडी रिस्पेक्टिव स्टॉक के ऊपर की मैंने आपके साथ शेयर की है। अभी मेरा वीडियो आप एज ए हेल्प इस्तेमाल कीजिएगा और आपकी जो भी ट्रेडिंग strategy है उसके साथ मर्ज करके आप आपका फर्दर डिसीजन ले सकते हैं। दोस्तों अभी हमने लाइव chart एनालिसिस किया है तो Disclaimer बताना जरूरी है। तो दोस्तों एज ए Disclaimer इस चैनल पे हम जो भी डिस्कस करते रहते हैं वो पूरी तरह से एजुकेशनल पर्पज है, तो आप इस एजुकेशनल पर्पज ही ले लीजिएगा। इसको देखकर आप प्लीज ट्रेड मत कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Thank you.